खेंशल को मैंता सब्सक्र oni को सथे टोपिक एमडिए के वह है माइक्रोस फो चलते हैं工作 को ऑं कि तरफ मैक्रोस को कैसे युज करते हैं स्प्राइज को कहते हैं माइक्रोस्क विक नाज़ कम्हीं कि माइक्रोस्कॉपिक का मतलब है यूज उफ माइक्रोस्कॉप जो माइक्रस्कॉब self- mirrors पके पास क्या चीजह कोई भी需 भृआ फिर फों माइक्रस्कॉप अफ़ुमा उसके पास दो चीज्वेंO एक कि हम नाम द थे हैं war inhalation है कि एक टीए नहीं और पस जो mission होगी उसका नाम bunun पावर तो कोई भी माइक्रोस्कोप हो उसके अंदर हम दो चीजों को डिसकस करते हैं एक का नाम है राइजुलेशन और एक को नाम देते हैं मैगनिफिकेशन पावर अब जो रेजुलेशन है रेजुलेशन होता है किलेरिटी ओफ इमज कोई भी आप अबजेक्ट को देख र अगर मैं कहते हैं इंक्रीज साइज ओफ इमज इंक्रीज साइज ओफ इमज या अबजेक्ट इमज तो वो जो साइज को बड़ा करने वो माइक्रोस्कोप की एक ही चीज़ के उपर होती है उसका नाम है मैगनिफिकेशन पावर अब जो हमारी आँखों का जो रेजुलेश आइज मैज और वो है वण मिलिमेटर मतलों पॉइंट्स ऐसे हैं जिनके दर्मियां कम से कम जो आपको डिसंस नजर आता है वन पॉइंट जीरो मिलिमेटर तो आप वह दो नहीं को डिफ्रेंशियेट कर सकेंगे अगर इस से ज्यादा उनके दर्मियान फासला मजूद है मत नहीं आएगा जैसे एक डोट है और यह जो दूसरा डोट है आपने देखा कि इसके दिर्म्यान डिस्टर्स है वन मिलिमेटर तो आपको दो पॉइंट नजर आएंगे अगर इतना फासला जैदा है कि वह मैंने बता दे कितना है जिरो पॉइंट वन मिलिमेटर तो आपको वह एक ही डोट नजर आएगा आपको दो डोट नजर यह उन दोनों में डिफ्रेंशियेशन नहीं हो पाएगे इसका मदद जो हमारी आँखों क नहीं से को होगी जो रैजर भ्रेषा है वह है उन मिलिमिल्यमेटर जो कि कम सबgeon कि दो फोइंट्ध can a मिलिम्यऩर जो नोखती न ही सब्ना को की डिफ्रय बियूशन है अब इस ही के बाद अगर बात करते र τις सब्सक्राइब Cheese मारे पार दो टाइप से एग जो हमारे पर Race आपम नाम देते हैं कमपाउंट माइक्रस्कॉर एक हमारे पास होगी कमपाउंट माइक्रस्कॉर और यह दूसरी हमारे पास है उसको कहते है अलेक्ट्रोन माइक्रोब अलेक्ट्रोण माइक्रोब तो बेसिकली यहां पर अपने रिडिंग को याद रखना होता है MdCAD में लदाजियर दोर पर आती है यहां कुछ आपको यहां पर MCQS आ सकता है Magnification निकालने के ट्रीका गा तो इंशला वह भी देखेंगी P wives compound मonkedcing को और रह disp को में क्या डिफ्रेंस होता है जो Compound और electron microscope है in की result यह झालःशन कौप में resolution में जो compound Microscope की resolution है यह 2 micrometer है ठीक हो गयाjung और जो electron की यह टू-टू-फॉर एंघ्स्ट्रोम है अब देखते हैं कितना ग्रेटर होता है हमारी आंक के रहाद से तो यह भी देख लेते हैं यह 500 गुना ग्रेटर होता है देन नेकड आई रेजलेशन ठीक हो गया है तो हमारी आंकों से कितना गुना ज्यादा है 500 गुना यह देखते हैं यह भी 500 ग्रेटर होता है कमपाउंड माइक्रोसकोप से 500 गुना ग्रेटर है कमपाउंड माइक्रोसकोप से और धाई लाग गुना ग्रेटर होता है देन नेकड आई से तो naked eye से कितने गुना है ये धाई लाग है और compound microscope से ये 500 greater है और ये हमारी आंकों से कितना greater है ये आपको नज़रता है 500 गुना greater होता है जो कि resolution किसकी compound microscope की अब यहां बे देखते हैं कि इन दोनों को चलाने के लिए जो light का source है वो कौन कौन सा है मतलब कि यहांपे मैं heading बना दूँगा illumination source illumination source तो चलाने के लिए इन दोनों के लिए हमें क्या क्यासर जाएं compound microscope जब भी आप जहां पर रोशनी देखें वहां पर रखें वहां पर जाके आप चीज़ों को देख सकते हैं तो इसके लिए हमारे लिए इसके लिए जो सबसे इंपूर्टन चीज है वह विजिबल लाइट यह विजिबल लाइट से चलती है तो विजिबल लाइट इसका elimination source है और जैसे electron microscope है आपको पता है यहाँ पर electron की जरूरत होती है जो कि elimination का source होगा तो यहाँ पर beams of electron की जरूरत है beams of electron तो यहाँ पर हमें electron की जरूरत होती है beams of electron को लेकर हमें electron microscope को चलाने और जहां पर compound microscope के लिए हमें visible light की जरूरत होती है अब इसी के साथ साथ सबसे important चीज़ जैसे मैंने आपको resolution तो बता दिया magnification निकालने का तरीका कार क्या है magnification कैसे पता लगाया जाता है तो हम यहाँ पर लिखेंगे magnification formula तो magnification जो formula है हमारे पास magnification निकालने का आपको पता है कि जो lens होते है वो दो तरह के होते है एक होता है ocular lens और दूसरे जो microscope के अंदर lens होता है उसको कहते है objective lens तो इन दोनों lens को आप multiply करें तो आपके पास आ जाता है magnification power of microscope जैसे आपके बता है कि जो हम compound microscope के अंदर different किसम के ocular lens को use कर सकते हैं जिससे नहीं एक होता है मारे पास 5x power वाला होता है एक 10x power वाला भी होता है एक 20x power वाला भी होता है एक 40x power वाला भी होता है हम इन lens में से कोई भी use कर सकते है ocular lens में और इसी तरह objective lens भी हम change कर सकते हैं और ये भी हमारे पास different power वाले मुझूद है जैसे कि हमारे पास 10x भी है हमारे पास 20x भी होता है 30x भी होते हैं, हमारे पास 40x भी होते हैं और so on, हमारे पास कफी टाइप के objective lens भी है आपने क्या करने है, जो आपके पास microscope है आपने देखने है, ocular lens कौन सा लगा हुआ जैसे for example, ocular lens लगा हुआ है 10x और जो objective lens है, वो लगा हुआ 40x तो आपने देखा कि 10x ocular lens है और जो 40x है, वो कौन सा लगा है objective lens लगा है, तो आपने इन दोनों को क्या कर देना multiply, तो multiply करने से आपके पास magnification power आ जाती है, वो आ जाती है 400x आ जाती है इसी तरह जो भी लगा होगे, जैसे उबर ocular lens लगा है 5x और नीचे देखा है 10x, तो आपके पास magnification power आ जाती है 50x, तो इस तरह से हम magnification को निकाल सकते हैं, जो कि इजी वे है magnification power को determine करने का ocular lens multiply by objective lens से तो हम इस तरह magnification power को निकाल सकते हैं, अब यहाँ पर जो electron microscope है, electron microscope, इसके मारे पास दो types है, electron की, यह आपने या रखना है, एक हमारे पास होती है, जिसको हम कहते है TEM, transmission electron microscope, और एक होती है SEM, scanning electron microscope, एक है transmission electron microscope और एक है scanning electron microscope है, जो हमारे पास transmission electron electron microscope है, यह हम study करते हैं, study internal structure internal structure of cell तो cell के internal structure को study करने के लिए, हम यह electron microscope को यूज करते हैं, जिसके नमें transmission electron microscope, तो SEM, scanning electron microscope से हम basically study करते हैं, external structure of cell external structure of cell, तो अगर external structure of cell आपने study करनी है, तो आप scanning electron microscope को यूज करेंगे, और अगर आपने internal structure of cell को study करना है, तो आप TEM transmission electron microscope को study करेंगे, तो आपने यहाँ पे MTCAD के लहाँ से आपको the magnification formula जो आपको निकालना आना चाहिए, कोई भी आपको value दी जाएगे, आप उसको multiply करेंगे, उसके बता देना होगा, इसके बाद आपको readings याद होने चाहिए, electron microscope में कितनी होती है, compound microscope में कितनी होती है, हमारे naked eye की कितनी resolution power है, यह आपको पता होना चाहिए, तो यह है microscope जो कि आपने in detail study किया है, according to MDCAD के लहाँ से, और जोन जोन से points यहाँ पे discuss करता हूँ, उनके लहाँ से MCQs बनाए करें, जितनी MCQs हो से के बनाए करें, different way से बनाए करें, मतलब कि मैं अगर इन में से MCQs बनाना चाहूँ तो मैं आपको तक्रीबन 15 यह 10 MCQs generate करके दे सकता हूँ, 20 generate करके दे सकता हूँ, तो आपको MCQs बनाने पड़ेंगे, आपने lecture लिया, lecture लेने के बाद, आपने past paper को देख लो MDCAD के, यह किसी भी source, कोई भी आपके पास key book है, आप उसमें से देख सेते कैसे MCQs बने हुए, वैसे आप खुद भी अपने तरफ से MCQs को generate कर सकते हूँ, जैसे मैं कहते हूँ, resolution of electron microscope तो आपको पता नहीं हुचिए, resolution of compound microscope आपको पता नहीं हुचिए, resolution of naked eyes आपको पता नहीं हुचिए, what is mean by magnification, clarity of image, increased size of image, internal structure of study, internal structure of cell, study external structure of cell, तो आप कहेंगे, sir, इसका जो option का answer, वो increased size of image है, तो अगर मैं कहते हूँ, source of illumination, in compound microscope, आपको मैं कहते हूँ, beams of electron, wavelength, light, या visible light, सरी, इसका option है, bookie line of visible light है, तो इस जना से आपको MCQs खुद भाखुद जनरेट करने होंगे, magnification निकालने में, आपको मैंने दे दिया है, magnification का तकरीब है, ocularness 20 है, और जो objective नहीं हो 30 है, तो आप आपने multiply करें, आपके पास उसका answer आजएगा, तो इस तरह से आप MCQs को खुद भाखुद प्रैटिस किया करें, lecture मैं दे देता हूँ, lecture मैं बना देता हूँ, easy, easy method बताता हूँ, और वो मक्सूस point में discuss कर लेता हूँ, जो MDCAD के लाख से बहुत जादा important है, मगर MCQs के लिए मैं आपको लाजमी कहूँगा के बैटा practice किया करें, उस topic के अंदर से MCQs को generate किया करें, ओके बटा, अल्ला हाफिस